जे जिनेंद्र, जे भोलेनाथ दोस्तों, नो बच के पचास मिनाट, आठ मार्च दोजार उन्निस, आँ मैं अपना चेहरा कम दिखा रहा हूँ क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला है, दोस्तों मेरी एक्जाम है 14 थारी को रिसर्च चेनेलिस्ट की, तो थोड़ी मुझे करिएगा, लेकिन मैं कोजिस करता हूँ, क्योंकि 14 थारी को मेरी रिसर्च चैनेलिस्ट की एक्जाम भी है, सूरत में, तो एनिवे दोस्तों, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, कल जो आप लोगों को देखा मैजिक, 11.121 पे मैंने शौट दिया था, निफ्टी फूचर्स, कल आप लोगों को दिखा भी, दो बज के 47 मिनिट पे, उसके बाद उसकी हिम्मत नहीं हुए कि 10 पॉंट से भी ज्यादा बढ़ जाए, 11.139 का हाई बना के, कली 11,090 तक आ गया था, और आज तो 11,045, तो दोस्तों, इस लेवल का आपको एडवांस टेलेंट कोई दिखा सकता इंडिया में, तो मैं उसको पाउं पे छू के सेलूट करूंगा, हर चीज आप लोगों मैंने दिखा कि एडवांस में लिखता हूं, एडवांस में बोलता हूं कि अब इसकी टाइम आ गई, तो बस यह मैं खली प्रूफ करने के लिए दिखा रहा था, और कुछ नहीं देख ली जा, और यह गूल मॉनिंग पोस्ट आज का यह था, यह चपन मिनिट पहले का, यानि कि कितने बज़े का हो गया है, आठ बच के चपन मिनिट का, तो इसमें क्या लिखा हूं, देख ली जा आप लोगों, लेस्ट डिरेक्टली टॉप्ट टॉप्ट टॉइं टार बिलो ग्यारा, अबोव, अबोव, ग्यारा एक्सक्राइट, और इस शुट भी, अल्सो भी स्टिक्ली फॉलवड, वैसे कल भी जब मैंने सेल कॉल दिया था, यह पढ़ लीजे, बस इतनी स्टोरी है, और क्या है, कुछ आनी जानी नहीं, तो दोस्तों बस दिखा रहा हूं को अप लोगकर मेरी कलास, इस लिए बोलता हूं, जोईन करूए, जो वेल्यू मैं ले रहा हूं, पचीज़ ज़ार, उसकी वेल्यू है, एकडाए करोड है, जब आप कलास करोगे, तब समझ में आएगा, और यह कुछ कल के, यह कल कुछ ज्यान बाँत रहा था मैं, अपने तो आप लोग से भी शेर कर दिता हूं देखिए सब पोस्ट आपको दिखा देता हूं कलके घ्यान के पोस्ट यह भी ज्ट्रोजी के घ्यान तो आप लोग पड़ लीजे हैं ज्यादा टाइम वेस्ट करूंगा और यह भी देख लीजे मुझे यूटूब का शारा लाइने की दर्कार नहीं पड़ती है लेकिन मैं सोच्छा हूं सब तक पहुचे कि मेरे ऐसे बहुत फोलोवर्स है तो बाबा लोग को जरूरत पड़ती है उसके उनके फंजी दुकान तब ही चल पाएगी कि और देखिए दोस्तों कि मैंने लिखा था मेंचै कि फूझ कोई भी जूट नहीं लिखता है दोस्तों दो है विए इस यहीं जनकी बात बाध है कि आई यह यह बिविए ग्यान की बात है मेरी और यह पर सन्नल ग्यान है कि मुझे है अठाइस से उन्तिस साल का एक्स्पिडियेंस है स्टॉक मार्केट का जो कि आधकल तो एक साल में बाबा लोग बाबा से सिधा एनलिस्ट बन जाते हैं ऐसे भी बहुत सारे आप लोग देखी रहे हैं जिनको खुद को कुछ नहीं आता है वह आपको क्लासेश ले रहे हैं कोई फोरक नहीं पड़ता दोस्तों बस आप लोग का प्यार बना रहे हैं आप लोग दुआ में बस याद करिए कमा यह जितना पैसा कमाना है लेकिन बस दुआ देती चाहिए